हेलो दोस्तों, RK MixEntertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज खेले गए Afghanistan Vs Ireland के फर्स्ट ओडीआई मैच में अफगानिस्तान ने टॉस जीतते हुए पहले बल्लेबाजी का फैसला किया और उन्होंने 50 ओवर में 9 विकेट खोकर दो सौ सतासी रन बनाए, जिसके जवाब में आयरलैंड की टीम 50 ओवर में 9 विकेट पर 271 रन ही बना पाई और अफगानिस्तान ने ये मैच 16 रनों से जीत लिया और इस सीरीज में 1-0 से बढ़त भी बना ली है। दोस्तों दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आज के मैच में क्या-क्या हुआ। दोस्तों, अफगानिस्तान की टीम टॉस जीतने के बाद बल्लेबाजी करने उतरी तो दोस्तों उनकी जो शुरुआत थी काफ़ी अच्छी रही। उनकी पहली विकेट की पार्टनरशिप के लिए 120 रनों की पार्टनरशिप हुई, जो कि दोस्तों रहमतुल्लाह गुरबाज और जावेद अहमदी में हुई। दोस्तों, अफगानिस्तान का पहला विकेट अफगानिस्तान के कुल स्कोर 120 रन पर गिरा, जो कि जावेद अहमदी के रूप में था। जावेद अहमदी ने आउट होने से पहले 55 गेंदों पर 38 रन बनाए, 2 चौके और 2 छक्कों की मदद से, और इनका विकेट एंडी मैकब्रीन ने लिया। उसके बाद अफगानिस्तान का दूसरा विकेट अफगानिस्तान के कुल स्कोर 133 रन पर गिरा, जो कि रहमत के रूप में था। रहमत ने आउट होने से पहले 9 गेंदों पर 3 रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के, और इनका विकेट भी एंडी मैकब्रीन ने लिया। दोस्तों, जिस हिसाब से अफगानिस्तान की शुरुआत हुई थी उस हिसाब से अफगानिस्तान को 300 से ज़्यादा का स्कोर बनाना चाहिए था, लेकिन हुआ नहीं ऐसा। उसके बाद आयरलैंड ने अच्छी गेंदबाजी से अफगानिस्तान को 300 से कम के स्कोर पर रोक दिया, क्योंकि अफगानिस्तान के एक के बाद एक विकेट गिरते चले गए। दोस्तों, अफगानिस्तान का तीसरा विकेट अफगान, अफगानिस्तान के कुल स्कोर 146 रन पर गिरा, जो कि असगर अफगान के रूप में था। असगर अफगान ने आउट होने से पहले 4 गेंदों पर 6 रन बनाए एक चौके की मदद से, और इनका विकेट भी एंडी मैकब्रीन ने लिया। उसके बाद अफगानिस्तान का चौथा विकेट अफगानिस्तान के कुल स्कोर एक सौ बावन रन पर गिरा, जो कि नबी के रूप में था। दोस्तों, नबी ने आउट होने से पहले 7 गेंदों पर 3 रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के, और इसका विकेट भी एंडी मैकब्रीन ने ही लिया। उसके बाद अफगानिस्तान का पांचवा विकेट अफगानिस्तान के कुल स्कोर 161 रन पर गिरा, जो कि नायब के रूप में था। नायब ने आउट होने से पहले दोस्तों 12 गेंदों पर 2 रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के, और ये विकेट भी एंडी मैकब्रीन के नाम ही रहा। दोस्तों, उसके बाद अफगानिस्तान का छठा विकेट अफगानिस्तान के कुल स्कोर एक सौ रन पर गिरा, जो कि रहमान उल्ला गुरबाज के रूप में था। दोस्तों, गुरबाज ने अफगानिस्तान की तरफ से सबसे शानदार और तूफानी पारी खेली। उन्होंने 127 गेंदों पर तूफानी 127 रन बनाए, आठ चौके और नौ छक्कों की मदद से वो काफ़ी तेज खेले और इनका विकेट गैरेथ डेलने ने लिया। दोस्तों, शुरुआती जो अफगानिस्तान के पांच विकेट थे वो एंडी मैकब्रीन ने लिया, लेकिन जो अहम विकेट था वो गैरेथ डेलने ने लिया, क्योंकि वो काफ़ी अच्छा और तूफानी खेल रहे थे। दोस्तों, उसके बाद अफगानिस्तान का जो सातवां विकेट था वो अफगानिस्तान के कुल स्कोर 208 रन पर गिरा अजमतुल्ला ओमरजाई ने। दोस्तों, अजमतुल्ला ने 10 गेंदों पर दो रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के और उनका विकेट सिमी सिंह ने लिया। उसके बाद दोस्तों, अफगानिस्तान का आठवां विकेट अफगानिस्तान के कुल स्कोर दो सौ छप्पन रन पर गिरा, जो कि नाजीबुल्ला के रूप में था। नाजीबुल्ला ने आउट होने से पहले दोस्तों जो रन बनाए वो तिरतालीस गेंदों पर उनतीस रन बनाए थे, एक चौके और एक छक्के की मदद से, और इनका विकेट बैरी मैककार्थी ने लिया। उसके बाद अफगानिस्तान का नौवां विकेट राशिद खान के रूप में गिरा, जो कि अफगानिस्तान के कुल स्कोर दो सौ पिचासी रन पर गिरा। दोस्तों, रशीद खान ने आउट होने से पहले 30 गेंदों पर तूफानी और काफ़ी तेज खेलते हुए 55 रन अर्धशतकीय पारी खेली। उन्होंने अपनी पारी में दो चौके और पांच छक्के लगाए और वो रन आउट हुए। दोस्तों, इसके बाद अफगानिस्तान का जो दसवां और लास्ट विकेट था वह नहीं गिरा और अफगानिस्तान की तरफ से मुजीब दो गेंदों पर एक रन बनाकर लास्ट तक नोट आउट रहे और नवीन उल हक एक गेंद पर दो रन बनाकर लास्ट तक नोट आउट रहे। इस प्रकार अफगानिस्तान की टीम ने पहले खेलते हुए 50 ओवर में नौ विकेट खोकर दो सौ सतासी रन बनाए और आयरलैंड के सामने जीत के लिए दो सौ अठासी रनों का टारगेट रखा, जो कि वनडे के हिसाब से एक अच्छा टारगेट माना जाता है। दोस्तों, आज आयरलैंड की बॉलिंग शुरू में काफ़ी बेकार रही, लेकिन बाद में उन्होंने एक लय पकड़ ली और अफगानिस्तान, जो कि ऐसा लग रहा था तीन सौ साढ़े तीन सौ रन आराम से बना लेगी, उन्हें दो सौ सतासी रनों पर ही रोक दिया। दोस्तों, आयरलैंड की तरफ से बॉलिंग में बैरी मैककार्थी ने 10 ओवर में 69 रन देकर एक विकेट लिया। क्रेग यंग ने 6 ओवर में एक मेडन देते हुए 40 रन और जीरो विकेट। सिमी सिंह ने 10 ओवर में दो मेडन देते हुए 45 रन और एक विकेट। कर्टिस कैम्फर ने तीन ओवर में उनतालीस रन देकर जीरो विकेट। एंडी मैकब्रीन ने 10 ओवर में उनतीस रन देकर पांच विकेट लिए और सबसे अच्छे गेंदबाज रहे ये। स्टेरलिंग ने चार ओवर में तेईस रन देकर जीरो विकेट। केविन ओब्रायन ने पांच ओवर में उन्नीस रन देकर जीरो विकेट और ग्रेथ डेलने ने दो ओवर में सत्रह रन देकर एक विकेट लिया। इस प्रकार अफगानिस्तान ने पहले खेलते हुए आयरलैंड के सामने जीत के लिए दो सौ अठासी रनों का टारगेट रखा। दोस्तों, आयरलैंड की टीम भी दो सौ अट्ठासी रनों का टारगेट लेकर जब पिच पर उतरी तो वो भी जीत के इरादे से ही उतरी थी और काफ़ी अच्छा खेली भी बल्लेबाजी में, लेकिन वो जीत नहीं सकी। दोस्तों, आयरलैंड की जो शुरुआत हुई थी वो थोड़ी बेकार रही अफगानिस्तान के मुकाबले। आयरलैंड के पहले शुरुआती झटके काफ़ी तेज लग गए, जो चार विकेट थी उनके महज अठासी रन पर गिर गए थे। दोस्तों, आयरलैंड का पहला विकेट आयरलैंड के कुल स्कोर 16 रन पर गिरा, जो कि मेन बल्लेबाज केविन ओब्रायन के रूप में था। केविन ओब्रायन ने सात गेंदों पर एक रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के और वो एलबीडब्ल्यू आउट हुए नवीन उल हक की गेंद पर। उसके बाद आयरलैंड का दूसरा विकेट आयरलैंड के कुल स्कोर 36 रन पर गिरा, जो कि एंड्रयू बेलब्रीन के रूप में था। एंड्रयू बेलब्रीन ने आउट होने से पहले दोस्तों 18 गेंदों पर 15 रन बनाए दो चौकों की मदद से और इनका विकेट भी नवीन उल हक ने ही लिया। उसके बाद आयरलैंड का तीसरा विकेट आयरलैंड के कुल स्कोर छियासी रन पर गिरा, जो कि हैरी टेक्टर के रूप में था। हैरी टेक्टर ने आउट होने से पहले सैंतीस गेंदों पर 28 रन बनाए तीन चौकों की मदद से और इनका विकेट नायब ने लिया। इसके बाद आयरलैंड का चौथा विकेट आयरलैंड के कुल स्कोर अट्ठासी रन पर गिरा, जो कि पॉल स्टीरलिंग के रूप में था। पॉल स्टीरलिंग ने आउट होने से पहले दोस्तों जो रन बनाए थे वो थे 40 गेंदों पर उनतालीस, छह चौकों की मदद से और वो नबी की गेंद पर एलबीडब्ल्यू आउट हुए। दोस्तों, उसके बाद पांचवें विकेट के लिए आयरलैंड के एक अच्छी पार्टनरशिप जरूर हुई, लेकिन वो भी जीत नहीं दिला सके। आयरलैंड का पांचवा विकेट आयरलैंड के कुल स्कोर एक सौ चौहत्तर रन पर गिरा, जो कि कर्टिस कैम्फर के रूप में था। कर्टिस कैम्फर ने आउट होने से पहले तिरपन गेंदों पर उनतालीस रन बनाए दो चौकों की मदद से और उन्हें मुजीब ने एलबीडब्ल्यू आउट किया। दोस्तों, उसके बाद आयरलैंड का छठा विकेट आयरलैंड के कुल स्कोर एक सौ पिचासी रन पर गिरा, जो कि गैरेथ डेलने के रूप में था। गैरेथ डेलने ने जो आउट होने से पहले रन बनाए थे वो थे ग्यारह गेंदों पर पांच रन बिना कोई चौके छक्के के और उनका विकेट रशीद खान ने लिया। दोस्तों, इसके बाद आयरलैंड का सातवां विकेट आयरलैंड के कुल स्कोर दो सौ अट्ठाईस रन पर गिरा सिम्मी सिंह के रूप में। सिम्मी सिंह ने आउट होने से पहले 20 गेंदों पर 23 रन बनाए दो चौकों की मदद से और इनका विकेट मुजीब ने लिया। इसके बाद आयरलैंड का आठवां विकेट आयरलैंड के कुल स्कोर 232 रन पर गिरा, जो कि एंड्रयू मैकब्रीन के रूप में था। एंड्री मैकब्रीन ने आउट होने से पहले चार गेंदों पर दो रन बनाए बिना कोई चौके छक्के के और इनका विकेट नवीन उल हक ने लिया। उसके बाद आयरलैंड का नौवां विकेट आयरलैंड के कुल स्कोर दो सौ तिरपन रन पर गिरा, जो कि लोरकन टकर ने था। जब तक लोरकन टकर खेल रहे थे ऐसा लग रहा था शायद वो आयरलैंड की टीम को जिता दे, लेकिन उनके आउट होने के बाद सारी उम्मीदें खराब हो गई, क्योंकि आयरलैंड की तरफ से सबसे शानदार और तूफानी खेलने वाले थे लोरकन टकर। उन्होंने छियानवे गेंदों पर तिरासी रन बनाए, तीन चौके और तीन छक्कों की मदद से, और उनका विकेट रशीद खान ने लिया। इसके बाद आयरलैंड का कोई विकेट नहीं गिरा, लेकिन वो जीत भी नहीं सके। आयरलैंड की तरफ से बैरी मैककैर्थी पांच गेंदों पर पांच रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे बिना कोई चक्के छक्के के, और क्रेग यंग भी लास्ट तक नॉट आउट रहे ग्यारह गेंदों पर बारह रन बनाकर एक छक्के की मदद से। इस प्रकार आयरलैंड की टीम 50 ओवर में नौ विकेट खोकर दो सौ इकहत्तर रन बना पाई और अफगानिस्तान ये पहला ओडीआई मैच 16 रनों से अपने नाम कर लिया। अफगानिस्तान की बॉलिंग में वो पहनापन नहीं था जितनी अच्छी गेंद उन्होंने बल्लेबाजी की, लेकिन फिर भी वो जीते। दोस्तों, अफगानिस्तान की तरफ से नवीन उल हक ने 9 ओवर में अड़सठ रन देकर तीन विकेट लिए। मुजीब उल रहमान ने 10 ओवर में 40 रन देकर दो विकेट, गुलबदीन नायब ने 7 ओवर में 36 रन देकर एक विकेट, मोहम्मद नाबी ने 10 ओवर में 45 रन देकर एक विकेट और रशीद खान ने 10 ओवर में छप्पन रन देकर दो विकेट और अजमतुल्ला ओमरजई चार ओवर में 24 रन बनाकर बिना कोई विकेट लिए उन्होंने गेंदबाजी की। दोस्तों, इस प्रकार आज का जो पहला ओडीआई मैच था अफगानिस्तान वर्सेस आयरलैंड के बीच में, अफगानिस्तान ने 16 मैच 16 रनों से ये मैच जीत लिया और जो ये सीरीज थी इसमें भी एक जीरो से बढ़त बना ली। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव जो भी क्रिकेटर लवर्स हैं उनके साथ इसे शेयर करें जरूर, ताकि उनको भी इस मैच के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों, और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप हमें बताएं कि आज के मैच में आपकी नज़र में अफगानिस्तान की तरफ से कौन सा player man of the hero रहा और कौन सा player man of the zero रहा, और आयरलैंड की तरफ से कौन सा player man of the hero रहा और कौन सा player man of the zero रहा। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।